प्रिय छात्रों नमस्कार। NCERT गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज से हम लोग अध्याय 11 यानी कि रचनाएं शुरू करेंगे, जिसे इंग्लिश में Constructions भी बोलते हैं। तो चलिए हम प्रश्नावली 11.1 से ही शुरू करते हैं और ज़रूरत के अनुसार हम लोग समझते जाएंगे कि इसमें क्या करना है। इसमें बेसिकली हमें किसी भी रेखाखंड के दिए गए अनुपात में विभाजित करना है और किसी त्रिभुज के अंदर उसके समरूप त्रिभुज की रचना करना है। तो आइए हम एक एक करके सभी चीज़ों को समझते जाएंगे। तो बिना वक्त बर्बाद किए हम लोग प्रश्नावली 11.1 से ही शुरू करते हैं। तो प्रश्नावली 11.1 में प्रश्न क्रमांक 1 दिया गया है, 7.6 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचिए और इसे पाँच अनुपात आठ में विभाजित कीजिए और विभाजित जो माप है या दोनों भागों को मापिए। तो जैसा कि प्रश्न में दिया गया है, सबसे पहले हम 7.6 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींच लेंगे। तो यहाँ पर हम जीरो से नापते हैं, यहाँ पर ये रख दिया पॉइंट और यहाँ से ये है 7.5, ये 5 का है और इसके आगे ये छोटा सा एक और पॉइंट ले लेते हैं तो ये हो जाएगा 7.6। तो हम यहाँ से 7.6 और इसको मिला देते हैं, ये देखिए इस तरीके से मिला देना है। और अब स्केल को हटा के यहाँ पे हम नाम दे सकते हैं, जैसे हमने नाम दे दिया ए बी, ए और इस तरफ नाम दे दिया बी। तो ये 7.6 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींच दिया है। इसके बाद आपको पहले रचना कर लेनी है, उसके बाद मैं रचना के चरण भी बता दूंगा। तो अब एक न्यून कोण खींचना है। न्यून कोण क्या कहलाता है, जैसे ये देखिए, ये एक अधिक कोण है, सॉरी ये समकोण है, और इसके आगे यदि आप खींचोगे तो ये क्या है, अधिक कोण है, और इससे कम करोगे 90 से कम तो ये न्यून कोण कहलाता है। तो 90 अंश से कम न्यून कोण कहलाता है। तो न्यून कोण खींच लेते हैं एक। तो अपने मन से किसी भी डिग्री का, किसी भी एंगल का एक न्यून कोण हमने ये देखिए खींच लिया और न्यून कोण बनाती हुई एक रेखा खींची तो न्यून कोण हो जाएगा बी ए और इसको हम रेखा को नाम दे देते हैं एक्स। तो हो गया बी ए एक्स, एक न्यून कोण की रचना हो गई बी ए एक्स। सबसे पहले ए बी बराबर 7.6 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचा, उसके बाद बी ए एक्स की रचना की, न्यून कोण बी ए एक्स की रचना की।
अब हमें क्वेश्चन में दिया गया था पाँच अनुपात आठ, ये दिया गया था, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो पाँच प्लस आठ कितना आएगा, आठ पाँच तेरह। तो हमें उस किरण ए एक्स पर, ए एक्स जो किरण है हमारे चित्र में, उस पर तेरह समान चाप लगाने हैं। तो ये जो आपको किरण ए एक्स दिख रही है, इस पर आपको तेरह समान चाप लगाने हैं किसी भी नाप के। तो परकाल की हेल्प लेते हैं। ये देखिए, ये हमने इसको कम से कम किया और जितना कम हो सके उतना कम किया, और इसमें हमें तेरह चाप लगाने हैं। तो हम यहाँ से स्टार्ट होंगे और तेरह चाप लगाएंगे। चलिए शुरू हो जाते हैं। तो हमने इसको थोड़ा चित्र को उल्टा कर लिया है ताकि हम आसानी से इसको समझ सकें, और तेरह चाप लगाएंगे। जैसे फर्स्ट ये है, इसको थोड़ा सा अच्छे से करते हैं। यहाँ पे रखा हमने और ये देखिए ये पहला चाप, फिर यहाँ पे रखा ये दूसरा चाप, दो हो जाते हैं। फिर यहाँ पे रखा और ये तीसरा चाप, फिर ये चौथा, फिर ये पांचवा। इसी तरीके से तेरह चाप आपको लगा देने हैं। तो इस तरीके से तेरह चाप लगाना है। अब हम इस चित्र को सीधा कर लेते हैं जैसा कि हमने इस तरीके से लिया था। तो ये देखिए तेरह चाप लगे हुए हैं। अब इन चापों को हम नाम दे सकते हैं, जैसे इसको हमने दे दिया ए वन, क्योंकि ए यहाँ पे लिखा है तो A one, A two, A three, A four, इस तरीके से देते जाएंगे। तो ये तेरह चाप आपको लगा देना है। अब लास्ट वाला जो चाप है इसको आपको बी से मिला देना है। तो चलिए स्केल रखते हैं और मिला देते हैं। ये आखिरी वाला जो चाप आपको दिख रहा है इसको आपको किससे मिलाना है, इस बी से मिला देना है। ये देखिए ये मिला दिया। अब आपको इसके समांतर एक और अन्य रेखा खींचनी है, तो उसके लिए हम परकार की सहायता से रेखा खींचेंगे और इसके लिए हमें यहाँ पे बहुत ध्यान से देखना है। सबसे पहले आपको एक यहाँ पे इस तरीके का चाप लगाना है। मैं आपको बताता हूँ। पहले हम चित्र को इस तरीके से कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये आपको आप थोड़ा परकाल और भी फैला सकते हैं इस तरीके से जैसा मैंने फैलाया है। और पहले इस कोण सा जो बना हुआ है इस पर ऐसा चाप लगा देते हैं। देखिए ये चाप, ये देखिए। अब इसके बाद हमें अनुपात दिया गया था पाँच अनुपात आठ। आप क्वेश्चन में देख सकते हैं पाँच अनुपात आठ दिया गया था। तो इतना ही जो नापा है हमने, इतना ही चाप अब पाँच पर रखते हैं, क्योंकि अनुपात क्या था? पाँच अनुपात आठ। तो पहले क्या था? पाँच, फिर था आठ। तो पाँच के बाद आठ चाप लगे हुए हैं, इसलिए तेरह पर लगाया है। अब आपको पाँच पर लगाना है, क्योंकि शुरुआती जो अनुपात था वो पाँच था, इसलिए उतना ही जितना ये है उतना ही नपा नपाया यहाँ पे रखते हैं और एक इस रेखा पर अर्धवृत्त या चाप लगा देते हैं। इस तरीके से पूरा खींच देते हैं। ये देखिए, ये हमने लगा दिया। ये देखिए, तो जितना ये है उतना ही ये हमने यहाँ पे लगाया है, आप देख सकते हैं उतना ही ये है। अब इस कोण को नापते हैं यहां से यहां तक कि इनके बीच में कितना अंतर है, जितना ये चाप लगा था। तो ये देखिए, जितना ये हमने लिया था उतना ही ये मिल रहा है। तो इसको हमें फैलाने की ज़रूरत या कम करने की ज़रूरत तो नहीं लग रही है। तो लगभग हम इसी को जितना ये है इस शुरुआती पॉइंट वाले से, जहाँ पे ये चाप इसको, इस बिंदु, इस रेखा को, इस रेखा को ये चाप कट करेगा, उस पॉइंट पे रखते हैं। ये ए थ्री से यहाँ पे कोई मतलब नहीं है, केवल ये देखिए ये वाली लाइन आप देख पा रहे हो, यदि तो ये वाली लाइन आप देख पा रहे हो, ये वाली, तो ये और ये लाइन, ये सीधी लाइन और ये जो चाप वाली लाइन ये कट रही है, यहाँ पे आपको परकाल का पॉइंट रखना है। और फिर इसके बाद यहाँ पे जितना ये है, जितना ये है उतना ही यहाँ पे नाप कर इस तरीके से कट कर देना है। तो यहाँ पे जो पॉइंट आएगा इसको हम एक बिंदु रूप दे देते हैं, यहाँ पे पॉइंट बना देते हैं। अब इसके बाद ए फाइव जो है, अनुपात क्या था पाँच, तो पाँच इसमें मेन रहेगा, तो पाँच से एक सीधी लाइन खींच देते हैं। ये देखिए इस तरीके से पाँच से एक सीधी लाइन हम खींचेंगे तो ये देखिए खींच देते हैं एक लाइन इस तरीके की, तो इसके समांतर ये एक रेखा मिल जाएगी और यहाँ पर हम एक P नाम दे देंगे, P। तो बी ए तेरह के समांतर आ जाएगी पी ए फाइव और ये जो अनुपात होगा ये होगा पाँच अनुपात आठ, पाँच अनुपात आठ। तो इस तरीके से हमने रेखाखंड को पाँच अनुपात आठ में विभाजित किया है। अब हम रचना के चरण लिख लेते हैं। तो रचना के चरण में मैंने दो पॉइंट पहले ही लिख लिए हैं। सर्वप्रथम ए बी बराबर सात दशमलव छः सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचा था हम लोगों ने, जो सबसे पहले हमने रेखाखंड खींचा था। इस रफ पेपर पर मैं आपको डेमो बताता जाऊंगा। ये इस तरीके का रेखाखंड हमने खींचा था सबसे पहले। उसके बाद हमने न्यून कोण बी ए एक्स की रचना की थी। इस तरीके से ये न्यून कोण बी ए एक्स की रचना की थी। ये पहले हमने ए बी खींचा था, फिर बी ए एक्स बनाया था इस तरीके से, तो हमने लिखा। तीसरे नंबर पर हमने ए को केंद्र मानकर तेरह समान किरण ए एक्स पर, ये किरण ए एक्स है, इस पे तेरह समान चाप काटे थे इस तरीके से। तो हम लिख लेते हैं थर्ड पॉइंट कि बिंदु ए को केंद्र मानकर केंद्र मानकर किरण ए एक्स पर किरण ए एक्स पर समान चाप समान चाप और वो चाप थे A one comma A two comma A three और ए बारह ए तेरह लगाए। तो इस तरीके से हमने समान तेरह चाप लगाए थे, क्योंकि अनुपात दिया गया था पाँच अनुपात आठ, तो आठ और पाँच दोनों को जोड़े तो कितना आया तेरह, तो हमने तेरह चाप लगा दिए। इसके बाद हमारा डेमो चित्र यदि हम देखें तो हमने तेरह चाप लगाने के बाद यहाँ पे जो ए तेरह था इसको हमने बी से मिलाया था, तो हम लिखेंगे ए तेरह को बी से मिलाया। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं चौथा पॉइंट, ए तेरह को बी से मिलाया, ठीक है, इस तरीके से। अब हमने इसके बाद यहाँ पे ए फाइव से यहाँ पे ए फाइव से हमने एक समांतर रेखा खींची थी। उसकी मेथड ये थी कि सबसे पहले यहाँ पे एक चाप लगाते हैं और उसी को ए फाइव को केंद्र मानकर पहले हम ए तेरह को केंद्र मानकर एक चाप लगाते हैं, फिर ए फाइव को भी केंद्र मानकर एक अर्धवृत्त बना देते हैं, यानी कि एक चाप लगाते हैं। उसके बाद इस एंगल को नापते हैं हम परकाल की सहायता से और यहाँ पे रख के वो कट कर देते हैं, तो और ए फाइव को ऐसा मिला देते हैं, तो इसकी समांतर एक रेखा आ जाती है। तो एक समांतर रेखा हमने जो खींची थी, तो हमने बी ए तेरह यहाँ पे पी नाम दिया था उसको, तो बी ए तेरह के समांतर पी ए फाइव खींची। तो हम यहाँ पे लिखेंगे पांचवा पॉइंट, बी ए तेरह, बी ए तेरह समांतर पी ए फाइव खींची, तो ये रेखा खींची थी। और इस प्रकार छठवां पॉइंट हम लिखेंगे ए पी अनुपात पी बी, जो कि यदि हम इसमें डेमो चित्र में देखें तो ए यहाँ पे जो पी नाम है तो ए पी अनुपात पी बी पाँच अनुपात आठ होगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं ए पी अनुपात पी बी बराबर पाँच अनुपात आठ होगा। तो इस तरीके से अब हम औचित्य भी दे सकते हैं इसका, तो हम यहाँ पे हेडिंग डाल देंगे औचित्य, और औचित्य के लिए हम चित्र में देखेंगे। इस चित्र में आप एक त्रिभुज देख रहे होंगे ए बी ए तेरह इसमें, और इस त्रिभुज में इस भुजा के समांतर ये वाली भुजा है, यानी कि बी ए तेरह के समांतर है पी ए फाइव। तो थेल्स प्रमेय के अनुसार यदि किसी त्रिभुज में एक भुजा के समांतर एक अन्य भुजा हो तो वो अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है, यानी इसका इसके बटे में ये लिख सकते हैं और इसके बटे में ये लिख सकते हैं। तो हम लिखेंगे औचित्य में सबसे पहले त्रिभुज ए बी ए तेरह में, क्योंकि आप ये देख पा रहे होंगे ए बी ए तेरह ये त्रिभुज है और इसमें बी ए तेरह समांतर है पी ए फाइव के, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं बी ए तेरह समांतर है पी ए फाइव के। तो समांतर है तो ये वाली भुजा ए पी बटे पी बी हो जाएगी और ए ए फाइव बटे ए फाइव ए तेरह हो जाएगी। तो हम लिखेंगे सबसे पहले ए पी बटे पी बी, यहाँ पे ए पी बटे पी बी बराबर ए ए फाइव बटे ए फाइव ए तेरह, तो ए ए फाइव बटे ए फाइव ए तेरह, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए ए फाइव बटे ए फाइव ए तेरह, इस तरीके से। अब ए पी बटे पी बी ज्यों का त्यों बराबर ए ए फाइव, ए से लेके ए फाइव तक कितने चाप लगे हुए हैं चित्र में देखते हैं। ए से लेके ए फाइव तक पांच चाप लगे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच, ये देखिए। तो हम यहाँ पे पाँच लिख सकते हैं, यहाँ पर ए ए फाइव तक पाँच, और ए फाइव से ए तेरह तक कितने चाप लगे हुए हैं आप देख सकते हैं। ए फाइव से ए तेरह तक एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चाप लगे हुए हैं, इसलिए हम यहाँ पे आठ लिख सकते हैं। तो इसलिए प्रूफ हो चुका है ए पी अनुपात पी बी बराबर पाँच अनुपात आठ, जो कि सत्य है।
जो कि सत्य है। तो इस तरीके से हमें रचना कर लेनी है। आप इस वीडियो को अगर दोबारा देखेंगे तो और करके देखेंगे तो आप पे निश्चित ही ये प्रश्न बनने लगेगा। Thank you.